ये जैसा कि आप जानते हैं कि श्री माता VAISHNO DEVI की यात्रा करने वाले यात्रियों की जो संख्या है उसमें लगातार वृद्धि हो रही है और पिछले साल भी हमने देखा कि 95 लाख का आंकड़ा यात्रा ने पार किया सन 2023 में और इस साल भी एक अच्छा ट्रेंड हमें यात्रा नंबर्स में अब तक देखने को मिल रहा है और हमें उम्मीद है कि आने वाले समय में ये संख्या और बढ़ेगी। और इन्हीं चीज़ों को देखते हुए बोर्ड का प्रयास रहता है कि कैसे यात्रियों की जो ये यात्रा है उसको और सरल बनाया जाए, सुगम बनाया जाए और कैसे बेहतरी यात्री सुविधाओं में लाई जा सके। और बहुत सारे हमारे ऐसे सीनियर सिटीजन्स हैं, बहुत सारे DIVYANG यात्री हैं, बहुत सारे मेडिकली अनफिट यात्री हैं जो बहुत बार बहुत सालों से ये उनकी इच्छा रहती है कि वो भी इस यात्रा को कर सकें, परंतु 13 किलोमीटर की कठिन चढ़ाई होने की वजह से और हेलीकॉप्टर की जो कैपेसिटी है वो लिमिटेड होने की वजह से बहुत सारे ऐसे यात्री जो हैं इस यात्रा को नहीं कर पाते हैं। और इसी जो डिमांड सप्लाई का जो गैप रहता है उसको फिल करने की कोशिश की जा रही है बोर्ड के द्वारा एक रोपवे प्रोजेक्ट के ज़रिए। और ये रोपवे प्रोजेक्ट काफ़ी सालों से चर्चा में चल रहा था, बातें इसके बारे में हो रही थी, लेकिन बोर्ड ने फ़िलहाल फाइनली ये फैसला किया कि इस रोपवे प्रोजेक्ट को अंजाम दिया जाए। और कोशिश चल रही है हमारी कि कैसे स्थानीय लोगों का भी जो कंसर्न्स हैं उसको भी इस प्रोजेक्ट के अंदर इंक्लूड करके ही इस प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाया जाए, ताकि आगे आने वाले समय में जो ऐसे सीनियर सिटीजन्स हैं या स्पेशली एबल्ड हैं, जो और यात्री जो यात्रा नहीं कर सकते हैं, उनको इस रोपवे के ज़रिए फैसिलिटी मिल सके और जो उनकी यात्रा जो है और मंगलमय हो और सुगम हो।